आपने सुना होगा कि हाथी के दांत काफ़ी महँगे होते हैं और हाथी के दांत से बनने वाले आभूषण भी काफ़ी महँगे होते हैं। पर क्या आपने कभी जानने का प्रयास किया है कि इसमें ऐसा होता क्या है जो ये इतने महँगे बिकते हैं? हाथी के दांत के बारे में आपने सुना होगा कि ये काफ़ी महँगे होते हैं। इसके लिए लोग तस्करी भी करते हैं और इसके चक्कर में कई हाथियों की हत्या भी कर दी जाती है। कई लोग इसे सजाने के काम में लेते हैं तो कई लोग आभूषण बनाते हैं। हाथी दांत से बनने वाले हाथी दांत की चूड़ियाँ काफ़ी लोकप्रिय भी हैं, जिसके लिए लाखों रुपए लगाकर लोग खर्च कर देते हैं। लेकिन कभी आपने सोचा है कि आखिर इस हाथी दांत में ऐसा क्या है जिससे इसकी कीमत इतनी ज़्यादा हो जाती है? आइए आज आपको बताते हैं हाथी के दांत से जुड़ी कुछ खास बातें, जिनके बारे में जानकर आप हैरान रह जाएँगे और साथ में जानेंगे कि हाथी के दांतों का कारोबार लीगल है या नहीं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Saral History चैनल के एक और नए वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर जरूर करना और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर चालू कर लें। आपको बता दें कि इनमें ऐसा कुछ खास नहीं होता और ना ही इनमें से कोई ऐसा तत्व होता है जिस वजह से इसको खास माना जाए, लेकिन इसकी कल्चरल वैल्यू काफ़ी ज़्यादा होती है। इसी वजह से इन्हें बेशकीमती कहा जाता है। स्टेटस सिंबल होने की वजह से इसकी वैल्यू काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। इसका कोई आंतरिक मूल्य नहीं है, लेकिन इसके सांस्कृतिक उपयोग हाथी दांत को अत्यधिक बेशकीमती बनाते हैं। यह सिर्फ लग्जरी का प्रतीक माने जाने की वजह से काफ़ी फेमस है और इसलिए इसे इतने महंगे में ख़रीदा जाता है। अगर हाथी दांत की कीमत के बारे में बात करें तो ये काफ़ी महंगे में बिकते हैं। इनके लिए कोई निर्धारित कीमत नहीं होती, लेकिन ये काफ़ी महंगे होते हैं। कुछ साल पहले पश्चिम बंगाल में सत्रह किलो हाथी के दांत पकड़े गए थे, जिनकी अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में वैल्यू करीब एक करोड़ सत्तर लाख रुपए है। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इसके एक किलो की वैल्यू दस लाख रुपए है, यानी अगर हाथी दांत दस किलो के हैं तो उसके एक करोड़ रुपए तक देने पड़ते हैं। इससे हाथियों की हत्या की संख्या में काफ़ी बढ़ोतरी हुई है। उन्नीस सौ नवासी में हाथी की दांतों की बिक्री पर रोक लगाने से अफ्रीका में हाथियों की जनसंख्या स्थिर हुई। अब बात आती है कि हाथी के दांतों का कारोबार लीगल है या नहीं, तो आपको बता दें कि कानून के मुताबिक हाथी, ऊंट, घोड़ा या कोई भी जानवर जिसकी कीमत पचास रुपये या उससे ज़्यादा होती है, उसका वध करने पर जेल और जुर्माने का प्रावधान है। दोस्तों, हमें अपने स्वार्थ के लिए इन बेजुबानों की हत्या नहीं करनी चाहिए। वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो में कोई त्रुटि हो सकती है क्योंकि वीडियो में दी गई जानकारी इंटरनेट पर उपलब्ध स्रोतों के आधार पर है। त्रुटि के लिए आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं ताकि हम उस कमेंट को पिन कर सकें। दोस्तों, इतिहास के बारे में और अधिक जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.saralhistory.com पर ज़रूर विजिट करें। धन्यवाद।